मोदी जी राहुल से कह के जल्द से जल्द कढ़ाई से गर्मा गर्म 10 मिर्च पकौड़े निकलवा दो, घर लेके जाऊंगा मिर्च पकौड़े और सबको खिलाऊंगा। लेकिन मोदी जी जब तक आपकी दुकान के मिर्च पकौड़े ना खा लो तब तक मजा ही नहीं आता है।
Shivraj Singh जी पहले तो कढ़ाई से दूर खड़े हो, तुम तो बिल्कुल गरम तेल से भरी हुई कढ़ाई के पास आके खड़े हो जाते हो। गरम तेल की छींट एक आध मुंह पर आ गई आपके तो छाला पड़ जाएगा, पीछे हट के खड़े हो। राहुल जल्द से जल्द Shivraj Singh जी के 10 मिर्ची पकौड़े निकाल दो। लेकिन Shivraj Singh जी तुम भी मेरी दुकान से मिर्ची पकौड़े के अलावा कोई और पकौड़ा नहीं खाती हो, कम से कम पालक पकौड़ा खाकर तो देखो, मजा आ जाएगा। योगी जी करछे को तेजी से चलाओ, राहुल मिर्ची पकौड़े कढ़ाई में डाल रहा है।
वैसे Shivraj Singh जी मोदी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, आप मोदी जी की pakauda Bhandar दुकान के सिर्फ मिर्च पकौड़े खाते हो, कम से कम पालक पकौड़ा खा के देखो, आलू पकौड़ा खा के देखो, कोफ्ता पकौड़ा खा के देखो, मजा आ जाएगा। योगी जी मुझे तो मोदी जी की दुकान के सिर्फ और सिर्फ मिर्च पकौड़े पसंद है। वैसे मोदी जी जब आपने इस दुकान को खोला था तो आप अकेले ही पकौड़े बनाते थे, लेकिन अब आपकी इतनी ज्यादा बिक्री बढ़ गई, आसपास के गांव के लोग आपकी दुकान से पकौड़े लेने के लिए आते हैं। अब आपने तो पकौड़े बनाने के लिए राहुल को और योगी जी को काम पे रख लिया है।
Shivraj Singh जी क्या बताऊं, जब से मेरी ये pakauda Bhandar दुकान का स्वाद सबके मुंह पर चढ़ गया है तब से भीड़ जमा रहती है मेरी दुकान पे। पहले मैं दिन भर में मुश्किल से 100 पकौड़े बेचता था तो अकेले ही बना लेता था पकौड़े। अब तो मेरे दिन भर में कम से कम 2000 पकौड़े बिक जाते हैं। अब मैं 2000 पकौड़े अकेले थोड़ी बना सकता था, इसीलिए मैंने योगी जी को और राहुल जी को काम पर लगा लिया। राहुल जी जल्द से जल्द गरम मिर्ची पकौड़े बना के दो Shivraj Singh जी के लिए।
मोदी जी बेफालतू की बात मत किया करो, मेरे दो ही हाथ तो हैं, चार हाथ थोड़ी है। जितनी तेजी से काम करने का है उतनी तेजी से तो काम करूंगा, आप तो आफत मचाए पड़े हो।
अरे राहुल भड़क क्यों रहे हो, आफत मैं थोड़ी मचा रहा हूँ, जल्दी Shivraj Singh जी को है।
मोदी जी मुझसे ज्यादा जल्दी करवाओगे, आपकी दुकान से काम छोड़ के खुद की pakauda Bhandar की दुकान खोल लूंगा। अब तो मैं पकौड़े बनाना जान गया। और भाई लोगों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।